हाई गाई वेल्कमेटल न्यूव्लोग, तो फ्रेंड चलिक, आज के ब्लोग काफ्र रोमांटिक और जवर्दस्थ होने वाला तो लेसस टार्ट थे ब्लॉग गुया जी क्या सोच रेंगी है? तो गुया जी क्या सोच रेंगी है? ब्लॉग रोमांटिक बनेगा तो हमारे ओडियंस लोग काफी खुश होंगे तो गाइस चलिए ब्लॉग में बने रहे हैं आगे हम रोमांस ब्लू करते हैं तो आप लोग ब्लॉग को फुल बात कीजिए अगर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए हम लोग मस्ती करते हैं आज गुरिया जी सारी देखे कितना क्यों पॉंड़क के बुलू कलर का लेकिन मेकब प्रिगड़ा कुछ ने सिंपल में है और आज काफी दिनों के बाद हम लोग ब्लॉग बना रहे हैं गाइस काफी गर्मी था दक्याद मेकब करें और इस जिसमें पीछे में दिल में दिल बना हुआ है तो गाइज वो भी आपको दिखाते हैं देखिए गाइज गुरिया जी करते जाएं ये खुछ से सी है और इस तरह का काफी ब्लॉग सब जो है कस्टमर लोग दिमांड करता है तो बनाती है और सी के देती है तो उसमें अपना अभी एक ब्लॉग इस तरह का बनाई है तो चलिए गाइज हम लोग मस्ती करते हैं तो आपको कॉमेंट करके बताइए कि ब्लॉग कैसा लगा गुरिया जी का ब्लॉग का दिजाएं अब लेला अब मैं जुनों ये लेला डिजाएं प्लॉज है गाई मॉडर्न यूज का ब्लॉज एक बात आओ देखें दोस्तों में पती मोचो में कितना हैंसम लगते हैं और हम भी अपने में बदलाव लाए हैं पहले मोच नहीं रखते थे अब गाईज मोच रखना शुरू कर दिये हैं वह भी सिंगा में स्टाइल तो मोच में कैसा दिख अब जोड़ों कॉमेंट में बदाईयेगा और चलिए बुरिया जी के साथ मस्ति करते हैं तो अज हम लोग काफी दिनों के बाद ब्लोग सूट कर रहे हैं गाईज कुछ उल्चन में थे जिसकांसे ब्लोग नहीं बना रहे थे अज काफी दिनों के बाद मौका मिला है तो आप लोग ब्लोग सूट कर रहे हैं तो आप लोग से शौरी बोलते हैं और आप लोग कंटिनू रहेंगे तो आप लोगों से रिक्वेस्टर की वीडियो को फूल बाज कीजिए और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए दिख्याधी आगे हम लोग मस्ती करते हैं गुरियाजी के सोत देट साड़ा मस्ती करेंगे गाई तो चलिए हम पहले मस्ती करने से पहले एक रोमांटिक सा सौम सुनाते हैं तेरे चरे में वो जादू है बिन दोर खिचा जाता हूँ जाना होता है और कहीं तेरी ओर चला आता हूँ तेरी ओर चला आता हूँ तेरे चरे में वो जादू है गाई यह मेरा सौम कैसा लगा? कॉमेंट बॉक्स में जो लिखिएगा और आगे हम चलिए गुरियाजी की सब से गामी रखते हैं गाई कुछ गाम में तो थे भी फसे हुए टेंशन था इसले ब्लोग बना रहे थे लेकिन यह भी बात है कि गुरियाजी में काफी बैस्त थी और जूटी से अभी इधर गर में काफी आ गया है गाईज जिस कारण से डूटी जो है सवेरे करना पड़ता है ताकि यह धूप से बचे रहे फिल वर्क रहे मेरा तो इस कारण से अब काम करते करते साम होई आता है और जिसके वज़े से ब्लोग सुट नहीं कर पा रहे थे तो आज काफी दिनों के बाल मौका मिला है और मौका निकाले है मिला नहीं निकाले है तो है माई दर्सक लोग जो है इंतिजार कर रहा होगा तो इसलिए हम आज ब्लोग सुट की है और आगे से कंटिनुश सुट करेंगे तो चलिए गुए जिसके साथ मुटी मजा देखते हैं गाईज आपको हमेशा मचती है सुटत तो गाईज आज का ब्लोग कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में जो लिखेगा उमीद करते कि हमारे ब्लोग को अधीक से दिक लाइक और सस्क्राइब कीजिएगा आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं अगले ब्लोग में तो पेगले बाइज